इंस्पायर होना चाहिए कि हम लोग भी सीखे हैं और जो ग्रामीन से आते हैं जो दख पर में को आने से बहुत कुछ में को यहां पर सीखने को मिला और मैं आने वालों को भी यहीं बोलूगी कि वो सीखे और खुद के पैरों पर खड़े होई अभी सब लेडिज मेंक अप को प्रेफर करते हैं फोस्ट प्रारीटी ऑप सब को अच्छा दिखना लगता है जो लटके तो करते है पर लेडिज में भी इसकोप है जेंज कूछि की अभी लड़के जो मेंक करते है सबसे पहले आपका नाम बताईए और यह जो प्रधान मंत्री कौशल लेकेंद्र जो है एक सरकार की योजना है जिसमें हम बच्चों को शौट टम के कोर्सेस का ट्रेंडिंग प्रोवाइड करते हैं जैसे कि स्कील इंडिया में ये ट्रेंडिंग हम प्रोवाइड करते हैं शौट टम कोर्सेस बच्चे अगर करते हैं तो ये स्कील उनको मिलने के बाद आगे जाके ये खुद का एक छोटा सा बिजनेस टार्ट कर सकते हैं या फिर खुद का स्वयम रोजगार भी कमा सकते हैं फिलाल हमारे पास दो कोर्स अभी रन है एक हैंडसेट रिपेर इंजिनेर कोर्स और दूसरा है फिल टेकनिशियन ये स्किल कोर्स ही है जैसे कि बच्चा प्राक्टिकली ट्रेशनग लेता है और अगर मार्केट में जैसे कि प्राक्टिकल जॉब के लिए काफी रिक्वायरमेंट होती है इसे लिए हम ये ट्रेशनग प्रोवाइड करते हैं मैं, कोई student यहाँ पर admission देना चाहता है course के लिए, तो यहाँ का address बताए है जी जी, ज़रूर, तो यहाँ का address है प्रधान मंत्री कोशले केंद्र, N6 CID को नियर राजु गांदी स्टेडियम के opposite site. मैं भी यह कोर्स आपने बताया है, तो यह free of cost है या इसकी कोई fees वगा रहा है जी, नहीं sir, यह जो एक सरकार की योजना है, यह जो कोर्स है, तो यह सभी बच्चों को free of cost में दिया जाता है, जैसे कि ग्रामिंग के कोई student है, जो financially strong नहीं होते हैं, ऐसे बच्चों को हम training प्रो को और थोड़ी से कुछ जानकर देना चाहूंगा, यह प्रदानमंत्री कोईशल लेकेंदर अउरंगाबाद डिस्टिक के लिए यहाँ पर है, जो कि इसका एड्रेस है, यंशिक्स साहिनगर, राजियोगान्दी स्टेडियम के अपोजिट साहिड में, यहाँ पर 6 प्रकार के लिए जो दो कोर्से के लिए बैचेस अभी ओंगाइं जो चालू होगे इस महीने के अंदर, तो उसके लिए हैंटसर टेपर इंजिनियरिंग और एक है फिल्ट टेकिनिशन अदर देन होम अप्लाइंस, जिसमें के आपको और वाटर प्युरिफायर और इलेक्टिकल ची ज़रूर बताऊंगी, यह जो हमारा इंपार प्लस का जो प्रोफेशनल ब्यूटिशन कोर्स है, यह हम 2018 से चला रहे हैं सर्थ, मैं माम के बस में कितने एस्टुजन यहां पर इस्टुटिक में ट्रेनिक लेकर जा चुके हैं ज़रूर बताऊंगी, यह जो हमारा इंपार प जिनका भी अच्छे से पार्लर चला रहे हैं, मैं यहां पर देखा, यहां पर इसी है कि अवरंगवाद शहर में यूनिसेक्स सलून का बहुत आजकल ट्रेंड निकला हुआ है, और इसमें ऐसा है कि जैसे कि लड़किया भी आजकल जो सारे ट्रीटमेंट्स करवाती है, तो तो सेम यूनिसेक्स में ऐसा चल रहा है कि बॉइस भी लड़कियों की जो भी ट्रीटमेंट्स है वो करवा सकते हैं, इसका मैथड नेम है यूनिसेक्स सलून, इसलिए यहां पर इंस्टिट्यूट में हम बॉइस को भी ट्रेंड करते हैं और लेडिस को भी ट्रेंड करते ह तो इसमें सामागली लगती हैं, क्या कैसामागली आप इस्टुडन को देते हैं? इसके बाद आप देखेंगे तो बहुत सारे अलग-अलग कॉम है उसके बाद फाइलर्स है उसके बाद आप देखेंगे कि मेरे पास ये मेकप का कीड भी है मेकप के ब्रश है जो हम इसमें देते हैं क्यों देते हैं क्योंकि एक तो है कि इनका सर्विस इस फ्रीलांसिंग के लिए ये बहुत अच्छे से इस्तमाल होता है इसलिए हम ये कूर्स के साथ-साथ ये कीड भी देते हैं इसका टाइमिंग जो है वह है 11-2 और 2-5 ऐसी दो बैचेस चलती है दिन में और उसके बाद मैं बताना चाहूंगी यहां का एडरेस यहां का एडरेस है N6 सिडको साइमंदिर सिडको अरंगाबाद इसमें हम लोग बहुत सारी चीज़े सीख सकते हैं जो अनपड़ है मतलब जो दसवी तक पड़े हैं वो भी लोग यहां पे आ सकते हैं और ये कोर्स करके हम लोग भी मितलब हमको देखके वो लोग इंस्पायर होना चाहिए कि हम लोग भी सिखे हैं और जो ग्रामीन से आते हैं जो दस वीज तक पड़े हैं वो लोग भी हमारा देखके इंस्पायर होना कि हम भी ये कर सकते हैं और उन्होंने भी ये चीज सीखना चाहिए. कितने मेने हो गए आपको ये कॉर्स शिरू होकर? मेरे को एक मेना हो गया है. आपको कैसा फील हो रहा है यहापर जब कोर्स कर रहे हैं, कैसा मेसुच देख? ये कोर्स करके तो मुझे बहुत अच्छा लगा, विकास यहाँ पर आके हमको बहुत सारी चीज़े नही सिखने को मिलती है, और और अगे भी मिलेगी, क्योंकि जो चीज़ हमको मालूम नहीं है, वो चीज़ यहाँ पर सब बताते है, सरलोग वगरा, क्योंकि जो चीज़ हम सीखने आये है, प्रॉपर वही चीज़ हमको सिखने मिलेगा यहाँ पर, शायद होप्स. आप अपर भी As a student है और कौन सी पड़ाई चल रही है आप? मैं as a student हूँ और B.A.C. second year में हूँ with computer सीख रही हूँ और मेरा ये जो है वो मेरा interest है कि मैं ये सीखू beautician course करूँ professionally आप ये जो course कर रहे हैं तो ये course आप कितने दिनों से कर रहे हैं? कितने महीने होगे आप? मैं को ये course शे महीने काए और मैं यहाँ पर देड़ महीने से सीख रही हूँ मैं प्रोपर औरंगबद की हूँ और जो लोग आपको ये video देखकर यहाँ पर admission लेना चाहते हैं नड़कियां उन ड़कियों क्या मश्वर देंगा? मैं उनको बोलूँगी कि यहाँ पर सीखे यहाँ पर मिला और मैं को आने वालो को भी यहाँ भोलूगी कि वो आपकी बढ़ाई सालू हो है? मेरा डियए डू एट वाह सेर कम्लीटर आपकी सीकर क्या करना चाहूं? इसकी विशेश्थाय क्या है? इसकी विशेश्थाय मतलब आप यह कोई आप से एक से कि आप सेे और पे भुट सारह को मिलेगा और पारलर में। अब इस्टेशलीटी आप चेह एक पास अभी बहुत सारे फंक्षॉन होते हैं जैसे कि शादी होता है, कोई भी फंक्षॉनों अभी सब लेडिज मेंग पेप को प्रेफर करते हैं, फिर्सित प्रीयरिटी तो मेंग अच्छा दिखना लगता हैं, तो इसकी स्पेशलीटी आप मेर्क आप थूखे अपका इंकम कर सकते हो घड़ मधने को देते हैं पर इख कितने दिन हो एंपर पॉर्स मुझे यहा पर एक मेना हो मुझे जुग यहां पर एक उचुका आपर शन्तुष यहांपर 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 बहुत अच्छी टीचिंग की जाती है स्पेसिफिकली स्टुडन को मतलब अध्यान देते हैं स्टुडन पर स्पेसिफिक सिकाते हैं उनको अच्छे से टाइम लेके और यहां पर बोट पॉजिटिव एनरजी है तो इस प्रश के अलावा आपको कुछ एजुगेशन के शालोई है कि अभी जो मेंस का जो लड़के तो करते हैं पर लेडिस में भी स्कोप है जेसके तो आप उन लड़को को क्या कहना चाहेंगे कि अब जैसे लड़कों के पास प्रएलिजर हो रहते थे तो कोई बैठता नहीं था अभी सब आड़वांस हो जुके अभी लेड़के आभी लेड़के के हाथ पर कर सकते हैं इसके उचे लड़कों मेरे ही बोलना है कि आप भी आओ आओ आप भी सीको और आप भी कोरो कुछ तो भी हम अर्सुल से और अंगबार